दोस्तों कैसा हो आप सब स्वागत है और यहां पे इस वीडियो में मैं आप लोग बताने वाला हूँ कि उसके साथ लउंच किया उन्प्लासर आर अब यहां पर बात कने वाला यहां पर लोगं ध़ूर्फज है क्योंकि दोनों की जो प्राइज है आईक्यू 11 और 1 प्लस 11 की सेम है तो काफी लोग कन्फूज है कि वह आईक्यू 11 के तरब जाने चाहिए और कुछ ज्यादा मेजर डिफरेंस बनी है दोनों में अगर दोनों की स्पेक्स को भी देखोगे तो लगभग आपको सेम ही दिखेगा कुछ 2-3 पॉइंट जो है यहां कि असानी होगी कंफूजन कुछ नहीं रहेगा तो वीदियो को पूरा ज़रूर दखना और चानल को आपको लोग बता ही क्या करना है मैं आगे कुछ बोलूँगा नहीं वीडियो अच्छे लगया तो लाइक ज़़र करें आप दो श्यरूब करें तो यहांपर मैं आप लो मैं आप लोगो बता देता हूं वापस से जो है इनका जो सिंबल है एलाड स्लाइडर वह वापस से आ गया और यहां पर मैं आप लोगो सारा चीछ कंपेर करके बताऊंगा बिल्ड कॉलिटी हो डिजाइन हो डिस्प्ले हो परफॉर्मेंस कैमेरा बैटरी इक्स्ट्रा सारा चीछ जो है इस लास्ट प्राइस जो है कंपेर करके सारा चीछ यहां पर प्लोग बताने वालों तो चलो यहां पर सिरुवात करते हैं बिल्ड कॉलिटी से अब दोनों की बिल्ड कोलिटी के बारे में बात कर जाता है तो वन प्लेस एलेवन में आपको 8.5 mm की थीकनेस मि 205 gram का weight है और आपको glass का back मिलता है जो की victos protection सार मिलता आपको got Mu liag dots में aluminum का frame मिल जाता है यहांपे metal frame भी मिलता आपको और यहां पर इनका जो है जाना-m diyorsun bitesational ब्हुत टा सेन वहम के ठीकने साही यानि कि OnePlus से थोड़ा सा ये चोड़ा है और 208 ग्राम वेट है और IQ की वेट भी थोड़ा ज्यादा है और इसके भी पीछे जो है Gorilla Glass Victus की Glass Back मिलती है आपको जो कि Gorilla Glass Victus का स्पोटेशन मिलता है और इन दोनों की पर्सनल प्रिफरेंस है तो दोनों की डिजाइन भी अच्छी है और BMW एडिसन के साथ ये आपका आता है IQ 11 और OnePlus जो है वो अपना Hazel Blood का ब्रांड के साथ आता है तो दोनों की डिजाइन अपनी जगा पे अच्छी है दोनों की फ्रेम भी हाल्मुनियम की आपको मिलेगी दोनों की मेटल फ्रेमिंग भी मिलेगी दोनों की पीछे ग्लास बैक भी मिलेगा और दोनों जो है फोन स्लिपरी भी आपका होने वा और LTPO अगर आप लोगों नहीं पता तो बिसिकली क्या होता है कि वन हट्स से लेके वन ट्वेंटी हट्स तक जो है यह रिफ्रेस्ट को वैडी करते रहता है बतलब कि जैसा आपका यूज है उस आपसे जो है यह इसका जो हर्स बदलते रहेगा और आपको इसमें फायदा सा करव है और देखने में काफी अट्राक्टिव लगता है पर जो है आपको प्योर एमोलेट पैनल तो मिलता ही है साथ में 120 हर्स का डिस्प्ले ब्याप 120 हर्स का सपोर्ड भी मिलता है और इसके साथ जो है डॉल्वी विसन का सपोर्ड भी है वन बिलियन कलर भी तो डिस्प्ले वन प्लस की काफी अच्छी है और अगर यहां पर बात के जा आईक्व 11 की इनका भी सुनलो भाई इनका जो डिस्प्ले है वो भी कम नहीं है इनका जो आईक्व 11 का डिस्प्ले है वो 6.78 इंच का 2K यानि Quad HD का पैनल है एमोलेट पैनल मिलता है एल्टिपी का जो रहें ग्लाज विक्टास का साथ पोतक्सन आपको मिलता है दोनों में विक्तु का प्रोडीक्शन है बट अगर आको फ्लै Til Temple पसंद अ कई इक हमें कर डिस्प्ले की अच्छी है और बीस्प्ले की मिलेटैं not कोई गर्बर हो या कुछ कवर का प्रॉल्लम हो दोनों के डिस्प्लेश्ण टॉप पे है और दॉनों में इस कि वहां सब्सक्राइब यहाँ में हैं यहां जाएगा एट मिल जाएगा और साथ ही में आपको 8GB का RAM और 12GB का RAM का option मिलेगा और 256GB Internet Storage और 128GB का Internet Storage का option मिल जाएगा यहाँ पे यहाँ पर अगर बात कहाँ जाएगा UFS टाइप का तो storage type अपको मिलता है 4 का UFS 4.0 का storage type अपको मिल जाता है और यहाँ पर इसकी जो Antutu score को check किया गया तो भाई 10,40,000, 10,40,000 का score निकल गया आया अब बात कहाँ जाएगा IQ11 का तो IQ11 में भी है को Snapdragon 8 Gen 2 का chipset देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको एकी Internet Storage मिलेगा 256GB का अभी फिलाल एकी अवेलेवल है Amazon पर 256GB का Internet Storage और 2 RAM का variant मिलेगा 8GB RAM और 16GB RAM यहाँ पर आपको Antutu score जो है वो निकल काया है 10,28,000, 10,28,000 और यहाँ पर भी आपको storage type जो है 4.0 का UFS storage type देखने को मिल जाएगा अब यहाँ पर एक advantage क्या है IQ में कि आपको V2 chip देखने को मिलता है जो कि Vivo का अपना chip लगा हुआ था इसमें जैसे कि IQ 90 में V1 chip लगा वा था और IQ 11 में आपको V2 का chip मिलता है जो कि इसका V1 से next generation का chip है तो भाई, basically यह chip क्या करता है अगर आप लोग नहीं पता है तो आप लोग जाकर check out कर सकते हो IQ 90 का review में महाँ पर मैं बताया है कि V1 chip करता क्या है अगर आप लोग सोच रहो कि दोनों का processor एक है दोनों की UFS type है ठीक है, दोनों की RAM variant जो भी आप लेता हो, प्रिफर करता हो स्टोरेज यहां पर आपको advantage मिलता है कि 250 GB का मिलता है IQ 11 में अब यहां पर आप लोग सोच रहो कि अन्तुति इसको IQ 11 का कम है और 1 प्लस 11 का ज्यादा है तो भाई कितना का difference हो रहा है 12,000 का difference हो रहा है IQ 11 में आया है 10,28,000 1 प्लस 11 में आया है 10,40,000 है 12,000 का difference हो रहा है तो आप लोग अन्तुति score को देखके मत जाना देखो IQ 11 के सबसे बड़ी advantage यह है कि भाई इसमें V2 chip V2 chip काफी चीज में मदद करता है कैमरा में मदद करता है gaming मदद करता है media consumption में मदद करता है काफी चीज में इसका advantage है हाँ यह वाद सही है कि अन्तुति score एक आपको एक अनुमान देता है एक idea देता है कि भाई यह phone इतनी fast है इसकी processor इतनी fast है अन्दूतू score को पर पुरे depend नहीं होता है जब आप phone को practical use करते हो जब आप day to day उसको use करते हो तो आपको पता चलता है कि यह phone कैसा है तो आप अन्दूतू score को देखके तो बिल्कुल से तो बना लेना कि इसका 10 लग 40 है उसका 10 लग अठाई से तो यह phone बिकार होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है अब भाई बात करते हैं कैमरा के बारे में देख 1 प्लस 11 आपको मिलता है 15 में पिक्सल का मेन कैमरा 32 में पिक्सल है टेली फोटो लेंस और 48 में पिक्सल का अल्टरा वाइड लेंस सुपर्ब काफी अच्छा है अब भाई यह दोनों का सेंसर में फरक है और अगर दोनों की इमेज के बारे में बात किया जाए तो भाई कहीं ने कहीं OnePlus की फोन जो अभी नहीं निकली है यह भी फोन नहीं निकला है तो इन दोनों को अभी तुरंत आप कंपेर नहीं कर सकते हो आपको एक दो मेंना टाइम लेगा काफी अपडेट्स आती है उसके बाद कैमरा में थोरा सा जो भी बग्स होते हैं कैमरा को और इंप्रूब्मेंट किया जाता है उसके बाद जो दो-तिन मेंना बाद आप जो चेक करते हो आपको दिखती है बाद यहां पे मुझे आईक्व 11 की कैमरा ज्यादा अच्छा लगा मैं आप लोग कुछ इमेज यहां पर शेयर कर रहा हूं एक जगा यह जगा वन प्लस 11 का इमेज है आप लोग चेक आउट कर सकते हो कि दोनों की इमेज में कौन सा बेस्ट आपको लग आइंटी की कैमरा भी काफी अच्छी थी आप लोग जाके चेक आउट कर सकते हो मैंने जैसे कहा वहां पे वी कैमरा कर सकते हो दिया हूं बाइव वी वन चिप काम करता है और नाइट मोर्ड में काफी अच्छी तरिका से काम करता है मैं कुछ यहां पर आईक्व 90 की इमेज सेर कर रहा हूं देख सकते हो पूरा डार्क सीन है मतलब कि आपको डारेक्ट नेकेड आई से आपको पूरा अंधेरा दीख रहा है उस जगह पे इन्होंने काफी अच्छा इमेश प्रोड्यूस करके दिया है और यह कहीं ने कहीं V1 चीप भी काम कर रहा है नाइट मोड़ मैं यहां पर आपको 1-11 मिलता है पर आईक्यू 11 के बारे में बात किया है तो इसका जो OS है महाई पकवास OS है जैसा कि मैंने पहले भी रिवीव में मैंने कहा है कोई फिस सारी वीडियो से मैंने कहा है आईक्यू की OS मुझे बिलकुल पसंद नहीं है फंटच शटिन मिलती है इस मतलब कि अगर वो इंडिया में आ जाए तो सब OS को फिल कर दे ऐसी OS है वह इतनी अच्छी OS है पता नहीं पर क्यों लाते है और चला रहे हैं यहां इंडिया पर पता नहीं क्या प्रॉब्लम है बट यहां पर आपको वही फंटच OS 13 मिलता है जो कि बिलकुल से बक्वास OS है किसी को फंटच OS अच्छा लगता है बट मेरे पॉइंट अफ्टच OS में कोई फंट नहीं है ठीक है तो फंटच OS मिलता है और दोनों की अगर OS के बाने बात की जाए तो फंटच OS से अच्छा आपको ऑक्सिजन OS 13 है यह पहले से भी अच्छा था बट फंटच OS 13 से अच्छ अच्छा आपको ऑक्सिजन OS 13 है ठीक है तो दोनों की अगर OS को लेके अगर आप लोगो डिफ्रेंस काफी लोग को मैंने देखा है बाई OS को लेके भी फोन चेंच कर देते हैं युआ को लेके ठीक है मतलब की लगता है कि बाई यह फोन का युआ अच्छा नहीं है काफी ल दोनों में आप लोगो 3.5 mm का कोई सपोर्ट निमिलेगा दोनों में आप जो है वार वाला हेटफोन नहीं लगा सकते हो Bluetooth एटफोन नियुज कर सकते हो और यहां पर दोनों में आपनों को stereo speaker मिल जाता है और दोनों के sound अच्छी है दोनों के studio speaker जो क्वालिटी अच्छी है दोनों में आपको fingerprint sensor मिल जाता है और fingerprint sensor जो दोनों में बहुत अच्छी तरीका से काम करती है अब भाई अगर दोनों की battery के बारे हम बात कह जाए तो यहां पर दोनों में आपको 5000 image के battery मिलती है बर यहां बहुत पर दोनों की चैरजर जो आपको power supply मिलता है आपको one plus 11 में 100 watt का स्पोर्ड मिल जाता है हो इवाख आई क्यू晚上 के बारे में तो आएक्यू 11 में आपको 120 watt का जो है फास्ट ड़ाजिंक का सपोर्ड मिल जाता है 120 wart का fast charging में iq 90 में इसमें भी iq 90 में 120 वाट का मिलता है iq 90 में 120 वाट काफी fast charging होता है और यहाँ पर 1 plus 11 में आपको 101 मिलता है तो दोनों की charging में ज्यादा कोई difference नहीं है दोनों ही जो है आदी घंटा पे लगवक आपको full charge 0 to 100 करके देदेगा और यहां पे IQ 11 जो है 25 मिनट लेगा तो वहां पे OnePlus 11 जो है 30 मिनट लेगा बस 5-7 मिनट का डिपरेंस है दोनों आपको लगबग सेमी टाइम पे आपको चार्ज करें देता है अब दोनों की कलर के बारें हम बात के जाएं तो भाई IQ 11 में आपको ब्लैक वर्सन देखने को मिलेगा और यह जो है BMW एडिशन देखने को मिलेगा ऐसा बिल्कुल ठीक है कलर जो है सेम रहेगा BMW एडिशन का यहां पर बात के जाए दोनों की प्राइज लगबग सेम है यहां पर वन प्लस 11 की प्राइज निकल का आती है 57000 और यहां पर IQ 11 की प्राइज निकल का आती है हैं बट कहीं न कहीं मेरा जुकाओ वन प्लस IQ 11 के तरफ जाता है क्योंकि वहां पर आपको काफी अच्छी कॉलिटी को वी टू जो चीप है वह काफी अच्छी तरीका से काम करके प्रोडूस करके फोटो आप लोगो देता है पिक देता है आप लोगो बट अगर आप लोग को गेमिंग के लिए एक फोन लेने के लिए तो डिफिनेटली मैं जाओंगा IQ 11 के साथ इसलिए जाओंगा कि भाई इसकी जो वी टू चीप है वह काफी अच्छी तरीका से काम करती है गेमिंग के मामले में तो एक काफी सारी अच्छे से इनांस करती है और सबसे प्रब्लम में gaming करते हो तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए advantage होती है curved display से, क्यों डिस्प्ले से कभी कभी की की गलती से side-met touch हो गिया या false touch हो गिया तो problem होती है but flat display में आपको देखने भी काफी अच्छी लगती है और आपको खेलने भी काफी अच्छी लगती है अगर आपको लिए gaming priority है gaming के लिए आप फोन लेना चाहते हो गेमिंग के लिए एक फून इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप लोग IQ 11 से जा सकते हो बट हाँ यहां पर में एक चीप बता देता हूं कि अगर आप लोग प्रायरिटी सौफ्टर को ले गए है तो आप definitely OnePlus 11 के तरफ जाना IQ 11 का सौफ्टर आपको बिल्कुल से पसंद नहीं आएगा OnePlus की एक branding है IQ के भी branding आसास तो बन रही है बट OnePlus की एक branding है और design के बारव बात किया तो OnePlus की design मुझे यहां पर जादा अच्छी लगी IQ के compare से अगर आप लोग प्योर गेमिंग करना चाहते हो ना भाई तो आप लोग IQ 11 के तरफ जा सकते हो और तो स्कोर मत देखना आएकिउ 11 काफी अच्छा गेमिंग आपको निकाल कर देगा वीडियो में इतनी था और यहां पर मैं आशा करता हूं कि आप लोगो यह वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को share ज़र जबूर कर देना और वीडियो को like ज़रू करना झाल झाल